देश के Real Estate Industry में बढ़ती मांग को देखते हुए डेवलपर्स की तरफ से नए प्रोजेक्ट्स को लॉन्च करने की अब रफ्तार बढ़ गई है, जिस वजह से Real Estate Industry में कुल Inventory मांग के मुकाबले ज़्यादा हो गई है। रिपोर्ट के मुताबिक इस साल अप्रैल से सितंबर के दौरान Real Estate Sector में Inventory में 28 फीसद की ग्रोथ दर्ज की गई, जबकि बिक्री की ग्रोथ करीब 25 फीसद है। इन आंकड़ों की तुलना अगर पिछले साल से करें तो पिछले साल बिक्री की ग्रोथ ज़्यादा थी और Inventory बढ़ने की ग्रोथ कम। इस साल Real Estate Sector में कुल Inventory 1.04 लाख करोड़ के रिकॉर्ड स्तर पर पहुंच चुकी है। सर, Inventory की डिटेल क्या कुछ कह रही है और कहां-कहां पर ज़्यादा Inventory देखने को मिल रही है?
ये आंकड़ा करीब से समझना जरूरी है। आमतौर पर आप किसी और क्षेत्र में अगर बिक्री से Inventory ज़्यादा है तो ये माना जाता है कि बाजार आने वाली मांग के लिए तैयार है, पर भारत के भवनों में या मकानों के बाजार में एक बड़ा शिफ्ट आ चुका है। हम आपको बता रहे हैं भारत में अधिकांश मकान जो बिक रहे हैं वो 50 लाख प्लस के सेगमेंट में बिक रहे हैं, 50 लाख और 1 करोड़ उससे ऊपर के बिक रहे हैं, सस्ते मकान नहीं बिक रहे हैं। इसलिए जैसे ही मकानों की Inventory का, अनबिके मकानों का आंकड़ा साम थोड़ा सा बढ़ता दिखता है, बाजार में चिंता होना स्वाभाविक है। चिंता क्यों, इस पर बाद में आते हैं, पहले हम आंकड़ा समझने की कोशिश करें। 1.45 लाख करोड़ रुपए के मकान अनबिके पड़े हुए हैं और अब चूंकि इस साल बिक्री की रफ्तार थोड़ी धीमी है और Inventory की ज़्यादा है तो ज़्यादा बड़ी चिंता दिखाई दे रही है। इसमें सबसे ज़्यादा जो बड़ी Inventory है वो वो बड़े डेवलपर्स के पास है। डीएलएफ के पास, प्रेस्टीज एस्टेट के पास 19,000 करोड़ की Inventory है, लगभग इतनी ही Inventory डीएलएफ के पास दिखाई दे रही है। गोदरेज प्रॉपर्टीज़ के पास 17,000 करोड़ की Inventory है। ओबेरॉय रियल्टी और पूर्वांकरा के पास करीब करीब आठ आठ हज़ार करोड़ रुपए की, दोनों के पास अलग अलग आठ आठ हज़ार करोड़ रुपए की Inventory है। ये पिछले पाँच साल के औसत के हिसाब से काफ़ी ज़्यादा है और इसमें अधिकांश Inventory भारत के उन्हीं प्रमुख प्रॉपर्टी बाज़ारों में है, चाहे वो दिल्ली और मुंबई, नवी मुंबई, दिल्ली एनसीआर के बाज़ार हों, जहां ये, जहां ये Inventory तैयार हो रही है। ब्याज दरों में बढ़ोतरी के कारण आने वाले समय में और सस्ते मकानों की मांग तो नहीं है, उस बीच में ये Inventory का बढ़ना, एक लाख करोड़ रुपए के Inventory का बढ़ना कई तरह से चिंता की वजह बनता है।
या सर, क्या कुछ चिंताएं हैं और क्या डराने वाली है ये Inventory?
हाँ, Inventory इसलिए परेशान कर रही है, इसमें दो तीन महत्वपूर्ण चीज़ें हैं। आपको याद होगा, हम आपको विस्तार से बता चुके हैं मन, हैं मनी सेंट्रल में कि चार लाख, करीब चार लाख आठ हज़ार के आसपास से चार लाख अट्ठारह हज़ार के आसपास मकानों की Inventory पहले से पड़ी हुई है, अनबिके Inventory। उसको, उसको बेचने के लिए केंद्र सरकार ने एक स्पेशल फंड बनाया था, रेरा की कोशिश की गई, तमाम कवायद हुई। अमिताभ कांत जो कि जी ट्वेंटी के शेरपा थे, उनकी लीडरशिप में एक, में एक कमेटी भी बनाई गई थी, लेकिन कोई रास्ता नहीं निकला। वो चार लाख से ऊपर मकान आज भी बने खड़े हैं और उनमें बैंकों का, सामान्य लोगों का जिन्होंने लोन रखा हुआ पैसा फंसा हुआ और उस, और उनकी बिक्री नहीं हो रही। इसलिए एक लाख करोड़ की नई Inventory चिंता करती है, क्योंकि चार लाख करोड़ के मकान अभी नहीं बिके और एक लाख करोड़ की Inventory हो गई। दूसरी चीज़ है कि इस आंकड़े को थोड़ा व्यापक संदर्भ में देखा जाए तो ये दिखाई दे रहा है कि आ, पिछले तैंतीस महीनों में कंपनियों ने जितने मकान बेचे हैं भारत में उसके बराबर है ये Inventory, यानी पिछले 33 महीनों की जो करंट सेल है उसके बराबर Inventory खड़ी हुई है। तो यानी इतनी Inventory को खपाने के लिए इतनी ही सेल जितनी आज चल रही 33 महीनों तक होगी, तब जाकर ये Inventory खत्म हो पाएगी।
वही तो।
दूसरी चिंता की बात यह है कि ये सारी Inventory बैंकों के फिनांस से आई है, इसमें पैसा लगा हुआ है बैंकों का, तो बैंकों की के पसीना आना है, बैंकों को चिंता होना स्वाभाविक है, क्योंकि पहले ही उनके उनके हाथ जले हुए हैं चार लाख मकानों की Inventory में, और इसलिए ये चिंताजनक खबर है, है बैंकों के हिसाब से भी। आने वाले समय में बैंकों की, की प्रतिक्रिया इस पर देखनी होगी। सरकार को भी शायद इसमें दखल देना होगा, क्योंकि एक समस्या पहले ही सर पर खड़ी हुई है।